नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज चर्चा सूर्य, बुध और शुक्र से संबंधित है। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही बता दूं कि आज का कार्यक्रम उन दर्शकों के लिए है जो विशेष रूप से ज्योतिष में रुचि रखते हैं। यदि हम ज्योतिष की गहराइयों में उतरना चाहते हैं तो हमें प्रत्येक ग्रह, ग्रह का भावगत प्रभाव और जिस भाव में है उस भाव में होने से बाकी के ग्रहों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह जानना भी बेहद आवश्यक है, क्योंकि इसको बिना समझे हम फलादेश उस ढंग से नहीं कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, यत्पिंडे तत् ब्रह्मांडे, जरा समझिए, हम जहां होते हैं वहां अगल बगल जो हमारे पड़ोसी होते हैं वो हमसे प्रभावित होते हैं, हम उनसे प्रभावित होते हैं। और तो और जो हमारा वर्क स्थल होता है या हमारे कहीं रिश्तेदार इत्यादि होते हैं वो भी कहीं ना कहीं हमसे प्रभावित होते हैं। ग्रह भी ऐसे ही हैं, एक दूसरे से सब जुड़े हुए हैं। आज आपको जो जानकारी देने जा रहा हूं उसे ध्यान से सुनिए। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में ये तीनों ऐसे ग्रह, आप जन्म कुंडली में ही समझिए, वैसे आकाश में ये तीनों ग्रह ऐसे हैं जो दिखाई पड़ते हैं, सूर्य, बुध और शुक्र। ये क्रमशः इनकी दूरी ऐसी होती है कि दो घर, तीन घर, अत्यधिक चार घर आगे पीछे ये हो सकते हैं, लेकिन इतनी ही दूरी इनकी होती है। अब आपको एक जानकारी दे दूं कि जन्म कुंडली में लग्न से पहले समझिए, फिर बाकी के भावों पर इस सिद्धांत को मैं आपको समझाऊंगा। सूर्य और बुध ऐसे दो ग्रह हैं कि लग्न से ग्यारहवें में जब होते हैं, ग्यारहवें भाव में, लाभ भाव में, तो ये अपना सर्वाधिक श्रेष्ठतम संपूर्णतम फल प्रदान जातक को करते हैं। लग्न से ग्यारहवें भाव में सूर्य और बुध दोनों। और शुक्र कैसे हैं तो आपकी, आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं कई बार बता चुका हूं कि शुक्र बारहवें में जब होते हैं तो अति विशिष्ट कारक, चतुर्थ और सप्तम में जब होते हैं तो अति विशिष्ट कारक होते हैं। ये बात आप पूर्व में सुन चुके हैं मेरे मुंह से। अगर आप मेरे पुराने videos देखते हैं तो आप इस कार्यक्रम को अवश्य ही सुने होंगे।
प्रिय दर्शकों, ये विशिष्ट कारक होने का अर्थ क्या है? विशिष्ट कारक होने का अर्थ यह है कि लग्न से अगर चतुर्थ में शुक्र है तो यहां दिग्बली तो होते ही हैं, यहां जातक को जीवन काल में विशेष लग्जरियस देंगे। सप्तम में शुक्र पुरुष की कुंडली में दाम्पत्य खराब तो जरूर करते हैं, परंतु स्त्री सुख की कमी नहीं होने देते। जातक को सुंदर भी बनाते हैं और स्त्री सुख की कमी नहीं होने देते। वहीं पुरुष की कुंडली की बात कर रहा हूं, स्त्री की कुंडली में उसका पति बेहद खूबसूरत हो तो वो अच्छा होता है। तो वहीं सूर्य और बारहवें की बात तो आप जानते ही हैं, शुक्र बारहवें में अति विशिष्ट कारक माने गए हैं, यानी व्यय भाव में शुक्र सुख के कारक हैं। व्यय भाव में जाकर के बैठें तो जातक स्वयं के सुखों पर व्यय करता है, फलतः इनको वहां पर बहुत अच्छा माना गया है। अब जरा गौर करिए कि किसी कुंडली में शुक्र और बुध लाभ भाव में, और बहुत आसानी से देखने को मिल जाएगा कि लाभ भाव में एकादश एकादश भाव में सूर्य और बुध हों और बारहवें में शुक्र हों। यहां एक सिद्धांत और लागू हो जाता है, ज्योतिष कहता है कि शुक्र यदि सूर्य से आगे हो, यानी अगर सूर्य दसम भाव में हो तो शुक्र ग्यारहवें या बारहवें में हो, या फिर अगर शुक्र ग्यारहवें में है तो सूर्य बारहवें में, सूर्य अगर ग्यारहवें में है तो शुक्र बारहवें में हो, यानी शुक्र जो है आगे होने चाहिए सूर्य से। अच्छा, शुक्र की द्वादश स्थिति की चर्चा मैं कई बार कर चुका हूं, आप जानते हैं। प्रिय दर्शकों, सूर्य की चर्चा भी आपको करके मैंने बता दिया कि जिस भाव से ग्यारह, तो जिस भाव से मैंने लग्न से जब एकादश भाव में रखा तो किसको फलाफल दे रहे हैं? लग्न को, यानी आपको, व्यक्तित्व को। अब वैसे तो जन्म कुंडली का जो बारहों भाव है वो कहीं ना कहीं हमसे ही जुड़ा हुआ है। हम अपने रिश्तेदार को भी उसमें रख लेते हैं, माता पिता भाई बहन को भी रख लेते हैं, तो भी मूलतः हम अपनी ही चर्चा उसमें देखेंगे। हम अपनी जन्म कुंडली रिश्तेदारों के लिए तो देखते नहीं हैं, अपने लिए देखते हैं। अब जरा समझिए प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि केवल बारहवें नहीं, शुक्र जन्म कुंडली के जिस किसी भाव से चौथे होंगे, जिस किसी भाव से चौथे होंगे, पहले शुक्र की चर्चा करके फिर बाकी इनकी भी चर्चा मैं करता हूं, क्योंकि इनकी एक ही भाव की चर्चा है। अब मान लिया जाए कि शुक्र चतुर्थ भाव से चौथे हों, यानी सप्तम में हो, तो ये जातक को जीवन काल में, अभी अभी मैंने क्या कहा कि पुरुष की कुंडली में हो तो दाम्पत्य सुख कमजोर करते हैं, पर, परंतु ध्यान से देखिएगा कि यहां पर बैठे शुक्र की दृष्टि कहां पर होगी? लग्न पर होगी, तो जातक खूबसूरत होगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। चौथा भाव जो है किसका है? जनता का भाव है, जनता अर्थात बाकी सब कोई। अब उस अवस्था में देखें तो यहां पर शुक्र यानी कुंडली के अगर सप्तम में बैठे हैं शुक्र, तो जातक को स्वयं की स्त्री का सुख तो कमजोर करेंगे, परंतु बाकी उसको स्त्री सुख, लग्जरियस ऐश्वर्य, इसमें कमी नहीं होने पाएगी, ये सुख उसको लगातार मिलता रहेगा। वहीं शुक्र जिस भाव से सप्तम में हो, अब जरा लग्न में सप्तम में सूर्य हो तो लग्न को बल देंगे, क्योंकि लग्न से सप्तम जातक के व्यक्तित्व को, जातक को खूबसूरत करेंगे। वैसे ही शुक्र को दसम में कोई कारक ग्रह नहीं माना गया है, परंतु अगर दसम में शुक्र हैं तो चतुर्थ से सप्तम में होंगे, ये माता को खूबसूरत बनाएंगे, जातक के मित्र अच्छे होंगे, भूमि भवन वाहन, उसका घर बहुत सुंदर होगा।
वैसे ही जन्म कुंडली के जिस भाव से बारहवें शुक्र होते हैं उस भाव को बहुत अच्छा बना देते हैं। तो बारहवें में शुक्र होते हैं तो जातक अपने लग्जरियस पर खूब खर्च करता है, यानी उसको जो भी चाहिए, एक कपड़ा ही पहने तो ब्रांडेड पहने, चीजें उसको जितनी भी शानदार चाहिए, सुख दिखने में जो बहुत खूबसूरत हो, वो उस पर खर्च करने लगता है। इसी तरह से आप किसी भी भाव से ले लीजिए, जैसे मैंने अभी अभी चतुर्थ भाव से देख रहा था, अब चतुर्थ से जरा द्वादश गिनिए तो चतुर्थ से तीसरा भाव द्वादश होगा, यानी तीसरे भाव में यदि जन्म कुंडली में शुक्र हो तो ऐसा जातक अपने पुरुषार्थ कह लीजिए, जैसे भी हमेशा उसके दिमाग में एक ही चीज चलता रहेगा, कैसे मेरे पास लग्जरियस चीजें हों, समाज में मेरे पास। चौथा भाव ऐसा है जहां से व्यक्ति दिखावा भी करता है, हालांकि चौथा भाव हृदय का भी है तो दिल का अच्छा होगा, परंतु दिखावा पसंद होगा। तो शुक्र यहां पर ऐसा प्रभाव उत्पन्न करेंगे। प्रिय दर्शकों, ग्रह ऐसा केवल भाव के साथ नहीं करते, ग्रहों के साथ भी करते हैं। ग्रह ऐसा काम ग्रहों के साथ भी करते हैं। एक उदाहरण से देखिए तो ऐसी ही स्थिति में आप चंद्रमा को रख लीजिए कि चंद्रमा से चतुर्थ में शुक्र हो तो जातक की माता का प्रभाव, स्वभाव ऐसा होगा कि बेहद देखने में खूबसूरत हो इत्यादि। वैसे ही आप किसी और भी भाव को रख लीजिए, शुक्र पत्नी के लिए कह नहीं सकता क्योंकि पुरुष की कुंडली में स्वयं शुक्र ही पति, पति के लिए आप कह सकते हैं, तो देवगुरु बृहस्पति को देखा जाएगा। अगर देवगुरु बृहस्पति शुक्र से चतुर्थ में हो, सप्तम में हो, तो फिर जातिका का जो पति होगा वो देखने में बेहद खूबसूरत होगा। व्यय भाव की स्थिति उत्पन्न कराते हो तो जातिका का पति जो है अपने ऊपर खूब खर्च करना कर रहा होगा, यानी मेकअप का सामान स्त्री के पास स्वयं का हो चाहे ना हो, पति जरूर मेकअप करेगा बढ़िया से। कहने का तात्पर्य कि ग्रह केवल एक भाव को केवल प्रभावित नहीं करता, वो जहां होता है वहां से इन सभी भावों को प्रभावित कर देता है। इसी चलते कई बार हमें ऐसा देखने में मिलता है कि ग्रह के हम जिस प्रभाव की चर्चा कर रहे थे संपूर्ण वैसा हमें प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा। अब जरा शुक्र, सूर्य और बुध को समझिए। सूर्य और बुध एकादश में लाभ उत्पन्न करते हैं। अब केवल चर्चा लाभ की नहीं है, हर तरह के सुख देंगे, लाभ देंगे, सफलता देंगे। अब जन्म कुंडली के जिस किसी भाव से, ये तो केवल एकादश भाव की चर्चा होगी, सूर्य और बुध लाभ में होंगे यानी ग्यारहवें में होंगे, धन से ग्यारहवें में हो, तो धन से ग्यारहवें में क्या होता है? तो धन से ग्यारहवां अगर आप गिनेंगे तो कुंडली का बारहवां भाव होता है। तो धन से यदि बारहवां भाव अगर आप गिनेंगे तो वहां से लाभ, तो वो विदेश से लाभ कहलाता है। वहां से विदेश से जातक को, परदेश से जातक को लाभ की स्थिति, परदेश में विशेष सुख संपन्नता जातक को दिलाएंगे। वहीं तीसरे से अगर आप देखें तो तीसरे से ग्यारहवां लग्न होता है, तो उस अवस्था में देखा जाए तो जातक को जीवन पर्यंत अगर तीसरे में सूर्य बुध की स्थिति हो तो जातक को जीवन पर्यंत धनागमन कहीं से न कहीं से होता ही रहेगा, धनागमन की स्थिति बनी रहेगी।
अब यही बात सूर्य और बुध का किसी ग्रह के साथ भी आप जोड़ करके देख सकते हैं। शुक्र, सूर्य और बुध का किसी भी ग्रह से अगर आप जोड़ें तो ये सम, आपको स्थिति दिखाई पड़ेगी कि वो जिस ग्रह से, मान लिया जाए देवगुरु बृहस्पति से सूर्य और बुध लाभ संबंध बना लें, ग्यारहवें का संबंध लाभ संबंध कहलाता है, तो तीसरे ग्यारहवें का संबंध बनता है। अगर देवगुरु बृहस्पति से सूर्य बुध तीस ग्यारहवें में हो तो, तो ऐसे जातक के जीवन में कभी धन की कमी हो ही नहीं सकती। वैसे ही शुक्र से ले लीजिए कि शुक्र तीन घर आगे चले गए हैं, यानी लग्न में चले गए हैं और शुक्र लाभ में, सूर्य और बुध लाभ में बैठे हैं। ऐसे जातक के जीवन काल में धन संपन्नता और कहने की आवश्यकता क्या है, लग्न में शुक्र हैं तो जातक देखने में खूबसूरत तो होगा ही होगा, और यहाँ लाभ में सूर्य बुध हो जाएंगे, जीवन काल में धन की कमी नहीं होगी। ऐसा जातक लग्जरियस पर खूब जम के उड़ाएगा, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। परंतु उसके जीवन काल में सुखों की कोई कमी, धन की कोई कमी, ऐश्वर्य सफलता की कोई कमी कभी हो ही नहीं सकती। तो इस तरह से ग्रहों के प्रभाव को ग्रहों से जोड़कर भी देखना अत्यंत आवश्यक होता है। जब आप इस तरह से ग्रहों के प्रभाव को, अच्छा एक बात मान समझिए, हमने चलिए चर्चा ऐसे कर ली, सपोज कीजिए किसी भी तरह से आप ज्योतिष को थोड़ा और गहराई में जाकर के देखिए, हर कोई अपने अपने खुद की कुंडली को लेकर के आया है, तो मैं दूसरों पर इस कुंडली को लागू करने की सलाह तो नहीं दूंगा, अपने ही जीवन पर आप अपने बच्चे के जीवन को देखना चाहें, हर कोई और ज्यादा किसी का तो नहीं, बच्चा जीवन साथी इनका जीवन देखना चाहता है कम से कम, तो आप अपने संतान भाव से इन्हीं ग्रहों को ऐसी स्थिति में रख करके देखिए और तब आप पाएंगे कि संतान के जीवन में स्थिति उसकी कैसी होगी, कितना वो लाभ उत्पन्न कर सकेगा। अच्छा एक और बात, ये जो लाभ संबंध की मैंने चर्चा की है ये केवल धन के रूप में मत गिनिएगा। जीवन काल में प्रमोशन मिलता है तो ये भी लाभ ही है, नौकरी में प्रमोशन मिले तो ये भी लाभ ही है। तो लाभ के संबंध कई तरह से देखे जाते हैं, केवल एक धन के मामले में नहीं, हर तरह से लाभ के संबंध होते हैं। और सुख का संबंध भी हर तरह से देखा जाना चाहिए, केवल एक ही सुख, स्त्री सुख मैंने गिना दिया या धन सुख, लग्जरियस सुख, सुख हर तरह का सुख होता है। एक उदाहरण से समझिए तो एक संत की कुंडली में अगर ये योग होगा तो उनका सुख कैसा होगा, पहाड़ों में उनको एक बहुत अच्छा जगह मिला होगा, हो सकता है उनका आश्रम बहुत सुंदर होगा इत्यादि। तो आशा करता हूं आज इस विषय को आप अपनी जन्म कुंडली पर आजमाएंगे और अगर ज्योतिष की गहराइयों में उतरना चाहते हैं, इसी तरह के videos को देखना चाहते हैं तो फिर जुड़े रहिए और मेरे पुराने videos जो है ओनली ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम से जो मेरा प्लेलिस्ट है उसको देखते रहिए, उसी में सारे videos आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।